इन चीज़ों को कभी भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। नंबर एक, गूँथा हुआ आटा फ्रिज में 10 से 12 घंटे तक बैक्टीरिया पनपने लगते हैं, इसलिए बुरा असर पड़ता है। नंबर दो, कॉफ़ी को फ्रिज में बिल्कुल नहीं रखना चाहिए, इससे कॉफ़ी कंडेंस होकर जम जाती है और कॉफ़ी को एयर टाइट डिब्बे में रखना चाहिए, इससे उसका टेस्ट और महक बनी रहती है। नंबर तीन, फ्रिज में ब्रेड को रखने से बचना चाहिए। खुले में सामान्य तापमान में रखने से ब्रेड अधिक समय तक चल जाती है और फ्रिज में रखने से इसके जल्दी ख़राब होने के आसार रहते हैं। नंबर चार, खीरे को आम तौर पर सब्जी माना जाता है। College of agriculture and environmental science के अनुसार यदि खीरे को 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे तीन दिनों से अधिक रखा जाता है तो वो जल्दी से सड़ने लगता है, इसलिए खीरे को फ्रिज में रखने से बचें और नॉर्मल तापमान पर रखना चाहिए। नंबर पाँच, टमाटर को भी हमेशा कमरे के तापमान पर ही रखना चाहिए। फ्रिज में रखने से टमाटर का स्वाद और बनावट, उसकी सुगंध, इसलिए टमाटर को हमेशा ठंडी और अंधेरी जगह, सूरज की रोशनी से दूर रखना चाहिए, क्योंकि वो ज़्यादा दिन तक चलना चाहिए। किरणें जो सूर्य की होती हैं वो उसको सड़ा देती हैं। नंबर छः, कच्चे आलू को खुले एक टोकरी में रखना चाहिए। फ्रिज में रखने से ठंडा तापमान कच्चे आलू में पाए जाने वाले कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट इसके सारे टेस्ट को बदल देते हैं, इसलिए इसे फ्रिज में रखने से बचें। सब्जी बनाने के बाद चाहे उसे फ्रिज में रख सकते हैं। नंबर सात, प्याज को फ्रिज में रखने से नमी के कारण मुलायम पड़ जाती है, जिसकी वजह से जल्दी ख़राब हो जाती है। अगर प्याज को ठंडे कमरे के तापमान पर रखा जाता है तो प्याज दो महीने से भी अधिक चल सकते हैं। अगर उसको हम ज़्यादातर लोग फ्रिज में प्याज को नहीं रखते हैं और नहीं रखना चाहिए। नंबर आठ, लहसुन को भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए क्यों क्योंकि ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इससे प्याज की तरह ठंडी और खुली जगह पर ही रखना चाहिए। तर नंबर नौ, तरबूज को फ्रिज में रखने से पहले ये दिक्कत होती है कि हर चीज़ में, दूध में भी इसकी स्मेल हो जाती है, इसलिए कभी भी तरबूज को और खरबूज को फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, जिस वजह से इसकी बिल्कुल नेचुरल टेस्ट गायब हो जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें।